बालको नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि थंबनेल में देख पा रहे हो आप कि Rpsc first grade के syllabus के अंदर काफ़ी सारा परिवर्तन हुआ है। टॉपिक वही है, टॉपिकों में कोई चेंज नहीं है, केवल उनका स्तर इधर उधर कर दिया। तो पहले बात तो syllabus को देखकर घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। मैं आज टॉपिक वाइज कि अपन कैसे पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, उनका वीडियो बना रहा था, लेकिन syllabus चेंज हो गया तो अपन थोड़ा syllabus के बारे में बनाएंगे पहले कि किस प्रकार से किस प्रकार से अपने syllabus को चेंज कर दिया और अपने को किस तरह से तैयारी करनी है। देखो, ये अपना टेलीग्राम चैनल लिंक है, सबको पता ही है, यहाँ से आपको लिंक भेजा जाता है। ये लिंक है अपना टेलीग्राम का, काफ़ी 1023 के आसपास यहाँ पर सब्सक्राइबर हैं, काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं। और इस टेलीग्राम पे अपन ने ये डाल दिया, अभी अभी ताज़ा डाला मैंने, क्या first grade biology new syllabus। इसको देखो थोड़ा सा ढंग से समझना, आपकी प्लानिंग में काम आएगा। देखो जो syllabus है उस syllabus के अंदर टॉपिक कोई नहीं बदला, टॉपिक वही है पर थोड़ा थोड़ा चेंज हो गया। क्या देखो, सबसे पहले तो उन्होंने ये चेंज किया है कि आपके सीनियर सेकेंडरी, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का जो पहले अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन था कि पचपन परसेंट यहाँ से आएंगे, पचपन यहाँ से आएंगे, दस यहाँ से आएंगे और तीस आपके साइको के आएंगे, इस बार ऐसा कुछ नहीं है। टोटल चार यूनिट के अंदर syllabus को बांटा गया, चार पार्ट में बांटा गया और चार पार्ट के अंदर मिलाकर डेढ़ सौ परसेंट आएंगे, तीन सौ नंबरों के होंगे वो। तो डेढ़ सौ परसेंट कहाँ से किस यूनिट से आएंगे ऐसा कोई अंदाज नहीं। तो अपन सभी को अगर एक लमसम मान के चलें तो सभी यूनिटों से मिल मिलकर और ये syllabus आने वाला है। पहली बार पेपर आएगा इस इस डिजाइन का, तो हो सकता है थोड़ा सा आपके अलग टाइप का हो, आपको पुराने पेपर पर पर्सन वैसे ही आने हैं जो पहले आते रहे हैं, तो उसमें कोई विशेष चेंज आने वाला नहीं है। देखो आप अपन ने क्या क्या कर लिया, किस प्रकार से कर रहे हैं अपन। सबसे पहले बात करते हैं सीनियर सेकेंडरी लेवल को। सीनियर सेकेंडरी लेवल के अंदर फर्स्ट यूनिट अपन कंप्लीट, पहले भी यही थी और अब भी यही है, ये अपन कंप्लीट कर चुके हैं, तो ये अपनी पूरी यूनिट हो चुकी है, इसमें कोई नहीं है। एक टॉपिक इसमें हटा के ग्रेजुएशन लेवल पर डाल दिया, इसका मतलब ग्रेजुएशन लेवल पर भी वो अपने टॉपिक क्लियर है। बाकी ये यूनिट कंप्लीट हो गई। एक दो तीन चार पाँच छः नंबर क्यों लगा रखे हैं ये मैं जस्ट बाद में बताऊंगा। दूसरी यूनिट भी सेम ही है, ऐसे ही पहले थी ऐसे ही अब है, अपन ने इसमें कोई चेंज नहीं समझा, इसका मतलब ये यूनिट पूरी अपन कर चुके हैं पहले।
तो पहली यूनिट और दूसरी यूनिट आपकी इस चैनल के हिसाब से कंप्लीट हैं। पहली यूनिट का एक टॉपिक जरूर कहां चला गया, ग्रेजुएशन लेवल में चला गया, पर वो अपने पढ़ जरूर रखा है, इसका मतलब ग्रेजुएशन लेवल का भी अपना एक टॉपिक हो गया वहां पर, ठीक है। तीसरे नंबर की यूनिट पूरी की पूरी नई है, प्लांट फिजियोलॉजी। और आपके लिए बहुत बढ़िया बात है ये कि plant physiology senior secondary level की आ गई, क्योंकि प्लांट फिजियोलॉजी आपकी ग्रेजुएशन लेवल पे थोड़ी विस्तृत है और सीनियर सेकेंडरी लेवल पे थोड़ी कम है। तो आप ग्यारहवीं के अंदर प्लांट फिजियोलॉजी आपके एनसीईआरटी किताब में है, और पहले जो बारहवीं किताब चलती थी उस बारहवीं किताब के अंदर आपकी फिजियोलॉजी है। तो अपने को यहाँ पर ग्यारहवीं की किताब की एनसीईआरटी और बारहवीं किताब पहले RBSE के हिसाब से अपने को फिजियोलॉजी तैयार करनी है, मतलब अपने को नया टॉपिक पढ़ना है प्लांट फिजियोलॉजी। क्लियर है? ये बात नई आ गई, मतलब ग्रेजुएशन लेवल पर थी, पर फायदे की बात है कि इसको यूजी लेवल से हटाकर सीनियर सेकेंडरी लेवल पर डाल दिया, तो आपके पास में लिमिटेड syllabus हो गया इसका। वरना प्लांट फिजियोलॉजी से जो जूलॉजी वाले बच्चे हैं वो डरते हैं थोड़ा सा, बॉटनी वाले भी डरते हैं क्योंकि थोड़ा सा टफ पड़ता है, तो इसको इधर डाल दिया तो इसका मतलब आपके लिए बढ़िया बात हो गई है। एनिमल फिजियोलॉजी अपन ने कोई चेंज नहीं है, वो कि वो कर ली अपन ने, कंप्लीट है। पहली यूनिट, दूसरी यूनिट, चौथी यूनिट आपकी पूरी हो चुकी है। पांचवी यूनिट में कोई चेंज नहीं है। पांचवी यूनिट हालांकि रिप्रोडक्शन वाली थी, पर यहाँ पर ये जो टॉपिक था ये भी है आपके syllabus में, तो ये पहले भी सीनियर सेकेंडरी लेवल पे था और अब भी सीनियर सेकेंडरी लेवल पे ही है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं आया है। छठी यूनिट के अंदर इन्होंने परिवर्तन किया है। क्या किया? छठी यूनिट के अंदर पहले सीनियर सेकेंडरी लेवल में केवल यही था, basic concept of immunology, vaccination, pathogen, parasite और कैंसर और एड्स, परंतु अब ये डाल दिए। ये पहले कहां पर थे? ये पहले यूजी लेवल पर थे, तो ये पहले यूजी लेवल का मैटर था, अब कहां डाल दिया? अब इसको डाल दिया आपके सीनियर सेकेंडरी लेवल पर। मतलब आपको प्रोटोजोआ, हेलमिन्थीस, इंसेक्ट और मोलस्का की तो पढ़नी है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़नी है इन प्लांट में। तो एनिमल की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस और प्लांट की एनिमल इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस यहाँ पर क्या उन्होंने अलग से डाल दी। ये टॉपिक पहले भी थे, लेकिन थे किसमें? ग्रेजुएशन लेवल। तो ग्रेजुएशन लेवल वाला उठाकर यहाँ पर इसमें डाल दिया, ये भी अच्छी बात है, इसमें भी आपको ज़्यादा माथापच्ची करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये फायदा रहा। और एनवायरनमेंट biology जो पहले ग्रेजुएशन लेवल पे थी उसको यहाँ पर डाल दिया, मतलब पहले यूजी लेवल पर थी वो यहाँ पर डाल दिया। मतलब कहने का मतलब ये आप समझो अब इसको साधारण तरीके से कि आपके सीनियर सेकेंडरी लेवल में पहली यूनिट कंप्लीट करा रखी है मैंने, सेकंड यूनिट कंप्लीट करा रखी है, चौथी यूनिट कंप्लीट करा रखी है, तीन यूनिट आपके कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके हिसाब से, इस syllabus के हिसाब से तीन यूनिट आपके सीनियर सेकेंडरी लेवल की कंप्लीट हो रखी है सात में से, और सात में से तीन का मतलब लगभग पचास परसेंट, पचास परसेंट इसलिए बोल रहा हूं कि ये सातवीं यूनिट है तो ये तो आप खुद भी पढ़ सकते हो आराम से, इसमें कोई लंबा चौड़ा नहीं है। और मैं जब पढ़ाऊंगा तो इसको तीन या चार वीडियो में समेट दूंगा। सातवीं यूनिट को आपको तीन या चार वीडियो के अंदर समेट कर आपको क्लियर कर दूंगा, इसमें कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा मामला नहीं है।
तो इसमें कोई ज्यादा वीडियो नहीं, इसका मतलब आपके लगभग 50% syllabus है वो सीनियर सेकेंडरी लेवल का अपन ने कर लिया है। क्लियर है? आगे चलो, ग्रेजुएशन लेवल पे जो अपने सीनियर सेकेंडरी लेवल पे पढ़ा था अपन ने सेल वाली यूनिट, उसको यहां पर क्या डाल दिया, ग्रेजुएशन लेवल पे डाल दिया। अब ग्रेजुएशन लेवल पे डाल दिया तो अब थोड़ा सोचने वाली बात है, वो भी आपको नहीं सोचना, मैं सोचूंगा कि ग्रेजुएशन लेवल पे जो आपके सेल Biology है उस सेल Biology में इन टॉपिकों में अपन और क्या-क्या चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो कोई ऐड वाली चीज़ें होंगी जो जरूरत लगेगी, हालांकि लगेगी पक्का ही लगेगी, मेरे को पता है, क्योंकि ग्रेजुएशन लेवल पे आते थोड़ा मैटर बदल जाता है, तो थोड़ा सा मैटर एडवांस हो गया, तो एडवांस मैटर हो गया तो उसका मतलब उसमें अपन थोड़ा सा और ऐड करेंगे। इनमें देखेंगे अब टॉपिकों में कि क्या-क्या चीज़ें ऐड करनी है, जैसे क्रोमोसोम एबरेशन वगैरह के अंदर और बायोमोलिक्यूल वगैरह के अंदर इनमें कुछ टॉपिक ऐड करने पड़ेंगे अपने को। तो ये टॉपिक ऐड करने होंगे, उनके मैं एक दो वीडियो अलग से बना दूंगा, बाकी मैंने करवा रखी है यूनिट, तो जो करवा रखी है उसी में आप तीन चार पन्ने और ऐड कर लेना, जिससे आपके ये यूनिट में थोड़ा और एडवांस आ जाए। मतलब ग्रेजुएशन लेवल की भी अपने एक यूनिट हो चुकी है। अब देखो जो ग्रेजुएशन लेवल में दूसरी यूनिट है टेक्सोनोमी, वो पहले भी थी अब भी है, केवल क्या डाला, ये जो चीज डाल दी salient feature and classification of plant major group up to class, ये अपन कर चुके हैं। ये कहां कर चुके हैं अपन ने, पहली यूनिट जो टेक्सोनोमी की अभी बता रहे थे कि छोड़ दिया, उसको यहां पर डाल दिया, तो ये अपना कंप्लीट हो रखा है, हो रखा है। अपने क्लास लेवल तक का क्लासिफिकेशन कर लिया है, इसका प्लांट का क्लासिफिकेशन अपना करा हुआ है। तीसरी यूनिट पहले भी ग्रेजुएशन लेवल पे थी, आज भी ग्रेजुएशन लेवल पे है। चौथी यूनिट, अब देखो कितना बड़ा फायदा हो गया अपने वहां पढ़ लिया। चौथी यूनिट के अंदर स्ट्रक्चर, रिप्रोडक्शन, लाइफ साइकिल, ये चीजें अपन पढ़ चुके हैं। पहली यूनिट के अंदर ही है ये algae, fungi, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, ये वाला और ये वाला दोनों टॉपिक आपकी पहली यूनिट का है जो अपन ने पढ़ लिया वहां पर। अब इसके अंदर थोड़ा बहुत कोई और ऐड करना होगा, वो मैं ऐड आपको अलग से करवा दूंगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सैलिएंट फीचर थे, ये salient feature of classification of plant, वो भी किसके, इन्हीं के, algae, fungi, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, इनके क्या सैलिएंट फीचर ऑन क्लासिफिकेशन, इन किन का, इन्हीं का। और आगे इनकी संरचना, रिप्रोडक्शन और लाइफ साइकिल, तो रिप्रोडक्शन और लाइफ साइकिल तो पढ़ रखा है। संरचना के अंदर कुछ एक जो है प्लांट, उनकी संरचनात्मक स्ट्रक्चर आएगी, तो कुछ थोड़ा सा अलग लेना पड़ेगा, तो अपन थोड़ा सा ऐड करना होगा, वो कर लेंगे। ग्रेजुएशन लेवल का देखना पड़ेगा इसको, नई नई चीज जुड़ गई ना, ग्रेजुएशन लेवल पे दे दी तो जोड़ना पड़ेगा, वरना तो काम चल जाता। डेवलपमेंटल Biology पहले भी ग्रेजुएशन लेवल पे थी, आज भी ग्रेजुएशन लेवल पे है, कोई चेंज नहीं है इसमें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब जो अपन पढ़ रहे हैं पांचवी यूनिट, अब जो पढ़ रहे हैं वो यहां पर अब इन्होंने डाल दी किसमें, इसमें डाल दी यूजी के अंदर।
तो अपन ने इस टॉपिक को पढ़ लिया, ये टॉपिक अपना पूरा हो गया। अब अपने को पोलिनेशन फर्टिलाइजेशन ये भी पढ़ लेंगे। लेकिन देखो एम्ब्रियोजेनेसिस के अंदर मोनोकोट, एम्ब्रियोजेनेसिस का मतलब होता है एम्ब्रियो का निर्माण। पहले वहां पर केवल और केवल जब आपके यूजी लेवल का नहीं था मैटर तो अपने को थोड़ा सीमित पढ़ना था, लेकिन अब इसके अंदर डिटेल पढ़ना पड़ेगा और डिटेल पढ़ना पड़ेगा तो मैं आपको डिटेल ही पढ़ाऊंगा, चिंता की कोई आवश्यकता नहीं है। और ये टॉपिक चूंकि ग्रेजुएशन लेवल का है इसलिए अब जो यूनिट अपनी चल रही है उसको अपन यहीं ब्रेक देंगे, उसमें आगे नहीं टॉपिक करेंगे। पहले अपन सीनियर सेकेंडरी वाला निपटा के आएंगे, फिर इस यूनिट को क्या करेंगे, कंप्लीट अपन आगे करेंगे। ये ग्रेजुएशन लेवल की हो जाएगी, ये वाला हो जाएगा। अब इथोलॉजी जो है पहले आपके किस में था, पहले आपके पीजी लेवल पर था, पर इथोलॉजी को यहां पर डाल दिया यूजी लेवल पर ही। बहुत साधारण टॉपिक है, साधारण यूनिट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको फटाफट कर लेंगे तीन से चार वीडियो के अंदर ही सटासट हो जाएगा। और बहुत अच्छे इसमें आराम से आपके क्या हो जाएगा, इजीली आप इसको कवर कर लोगे। आगे देखो बायोस्टेटिक्स पहले भी थी अब भी है, कोई चेंज नहीं है। इसका मतलब पहले भी आठ यूनिट थी अब भी आठ यूनिट है। फर्क क्या रहा कि ये यूनिट है सीनियर सेकेंडरी की आ गई, ये पीजी की आ गई दूसरी, और ये है आपके सीनियर सेकेंडरी वाली आ गई, ये सीनियर सेकेंडरी वाली आ गई, और ये सीनियर सेकेंडरी वाली आ गई। मतलब देखा जाए तो अपन ने यूजी का syllabus भी क्या कर लिया, इस टॉपिक को कंप्लीट पढ़ा हुआ अपना, ये टॉपिक अपना कंप्लीट पढ़ा हुआ है, ये टॉपिक अपना कंप्लीट पढ़ा हुआ है। मतलब ये जानबूझ के एक यूनिट बढ़ाई है, ये यूनिट जानबूझ के यहाँ पर बढ़ी है, बाकी इस दो टुकड़े कर दिए तब एक बढ़ गया, ये हो गया। और बाकी अपने को यहाँ पर इसमें भी ये टॉपिक दोनों पढ़ लिए अपन ने, ये चलने वाले हैं। अब इसके बाद में आएगा पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल। <clears throat> तो जो बारहवीं तक की बात थी उसको थोड़ा बढ़ा दिया उन्होंने। इकोलॉजी जो यूनिट सात ही बची, किसमें आपके सीनियर सेकेंडरी लेवल में सात यूनिट बची, पहले कितनी थी आठ, तो वो इकोलॉजी यहां पर इन्होंने यहां पर डाल दी। और कोई टॉपिक ऐड करना था इसके अंदर ऐड करेंगे, इकोलॉजी यहां पर डाल दी इन्होंने। बायोटेक्नोलॉजी जो पहले ग्रेजुएशन लेवल थी अब उसको पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे कर दिया, और ये वास्तव में टॉपिक पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पढ़ने वाले ही हैं, इसलिए इसको यहाँ डाल दिया। टेक्निक इन biology ये थोड़ा चेंज कर दिया, चेंज किया, ये पहले भी यूजी में था, सॉरी पीजी में था, अभी भी पीजी में ही है, इसमें कोई बदलाव नहीं है, सॉरी माइक्रोस्कोपी में कोई बदलाव नहीं है। और बायोग्राफी वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन, मतलब जो पीजी लेवल का मैटर है उसके अंदर आपके इकोलॉजी पहले भी था लेकिन थोड़ा अलग टॉपिक थे, तो इकोलॉजी थोड़ा ऐड किया है, और बायोटेक्नोलॉजी इट्स एप्लीकेशन ये यूजी लेवल का पीजी लेवल तक यहाँ पर ऐड कर दिया। तो ये ग्रेजुएशन लेवल का है। और एक ये चेंज चेंज कर दिया इन्होंने कि सात आठ और पाँच यूनिट हो गई, पहले क्या थी आठ आठ और चार थी, अब सात आठ और पाँच यूनिट हो गई। और ये आपके उसका है साइकोलॉजी का syllabus है।
और ये चेंजेस क्या कर दिया कि इन सभी टॉपिकों में से आपके डेढ़ सौ प्रश्न आने हैं, दो नंबर का प्रश्न होना है, तीन सौ नंबर के टॉपिक आने हैं। पहले तो ये डिसाइड था कि पचपन परसेंट यहाँ से आएंगे, पचपन यहाँ से आएंगे। अब इस पूरे syllabus में से कहीं से भी आपके डेढ़ सौ परसेंट बन के आ जाएंगे। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि सब्जेक्ट के एक सौ बीस ही आए। अब सब्जेक्ट थोड़ा और मजबूत करना पड़ेगा आपको। हो सकता है सब्जेक्ट के देखो एक सौ बीस, क्योंकि साइकोलॉजी के तो पहले ही तीस खूब आते थे। इन सभी यूनिटों को देखा जाए तो साइकोलॉजी के तो पहले ही खूब आते थे, ठीक है ना। तो अब पहले भी ज़्यादा थे साइकोलॉजी के, तीस खूब आते थे, तो साइकोलॉजी के तीस से ज़्यादा क्या बढ़ेंगे, पर अब सब्जेक्ट के साथ जुड़ गया साइकोलॉजी, इसका मतलब हो सकता है सब्जेक्ट के एक सौ बीस से भी ज़्यादा आ जाए, पच्चीस आ जाए, तीस आ जाए, इतने टॉपिक सब्जेक्ट में से आ सकते हैं। तो सब्जेक्ट को आपको और बेहतरीन करना पड़ेगा। अब देखो, अपन ने जस्ट सुबह जो वीडियो डाला था उस वीडियो में मैंने ये बताया था कि आपको सब्जेक्ट को और फर्स्ट पेपर को मिलाकर कम से कम आठ घंटे का समय निकालना है। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो उसको पूरा देखना पहले। उसमें अपन ने ये छोड़ दिया था कि अपन जो आपका syllabus है सेकंड पेपर का, syllabus के अंदर अपने को क्या पढ़ना है, अपने को पांच घंटे कम से कम पढ़ाई करनी है। पांच घंटे का समय अपना syllabus के लिए था। syllabus किसका? सेकंड पेपर के syllabus के लिए था। और सेकंड पेपर के syllabus में पांच घंटे भी नहीं तो चार घंटे का समय भी माना जाए तो आप चार घंटे के समय को आपको इन सभी टॉपिकों को देना है। और टॉपिक अपन ने फर्स्ट पेपर में भी डिसाइड किए थे कि अपने सौ टॉपिक सौ दिन की रणनीति तैयार करी थी अपन ने, तो सेकंड पेपर की भी सौ दिन की रणनीति के हिसाब से मैंने टॉपिक बना दिए। ये सौ दिन की रणनीति के हिसाब से क्या बना दिए आपके टॉपिक बना दिए कि पहली यूनिट है, इसमें देखो ये छह टॉपिक, दूसरी यूनिट है सात आठ नौ दस ग्यारह टॉपिकों में डिसाइड कर सकते हैं। तेरहवीं यूनिट के, तीसरी यूनिट के अंदर आपके ये एक एक टॉपिक, एक एक आपके डे के हिसाब से, पर डे के हिसाब से ये वाले डिसाइड। ये टॉपिकों के जो आगे नंबर लगा रखे हैं वो आपके दिन की प्लानिंग है। इसका मतलब टोटल निकल कर यहां पर आते हैं कितने, ये सौ, सौ ही दिन है अपने पास में और सौ ही टॉपिक हैं, कोई ज्यादा टॉपिक नहीं है। एक दिन का एक टॉपिक, सौ दिन के सौ टॉपिक, लास्ट के अंदर मंथ है जो बच गया वो आपके पूरा रिवीजन का। अब सौ दिन के सौ टॉपिक और उन टॉपिकों को, एक टॉपिकों को टाइम कितना मिल रहा है सोचो आप। अपन ने कितने दिए थे, पांच घंटे निकाले थे सब्जेक्ट के लिए, सेकंड पेपर के लिए। इसमें से एक घंटा अपन ने माइनस कर दिया था किसका, साइकोलॉजी का। अब भी कर दो, आपके पास कितना बच रहा है टाइम, चार घंटे। उन चार घंटे में से आपको यहां पर एक टॉपिक के लिए तीन घंटे देने हैं। हर टॉपिक के लिए आपको तीन घंटे का समय देना है, मतलब आपको एक दिन का तीन घंटा एक टॉपिक को देना है।
ठीक है, कोई भी टॉपिक उठा लो आपके मन की मर्जी, जो आपको टफ से टफ लगता है। जैसे मान लो कोई भी टॉपिक उठा लिया आपके जच्चे जो, मान लो फोटोसिंथेसिस लिया मैंने, अब फोटोसिंथेसिस के लिए मैंने पूरा एक दिन दे रखा है। आपके पास नोट्स होंगे, आपने बना लिए होंगे या मैं बनवा दूंगा आपको। मतलब आपको फोटोसिंथेसिस वाले टॉपिक को पढ़ने के लिए आपके पास पूरे तीन घंटे पड़े हैं और तीन घंटे में तो टॉपिक को बेहतरीन से बेहतरीन कर सकते हैं अपन, टॉपिक को बेहतरीन से बेहतरीन कर सकते हैं। अगर लिखना भी पड़े तो एक घंटे में लिख लिया और दो घंटे में उसको याद कर लिया, लर्न कर लिया, समझ लिया। फिर आपके पास चार घंटे में से एक घंटा बच गया। जब दूसरे दिन आप रेस्पिरेशन पढ़ो, दूसरे दिन आप रेस्पिरेशन पढ़ो, तो पहले क्या करना है आपको, इस एक घंटे के अंदर ये पीछे वाला फोटोसिंथेसिस रिवीजन कर लेना है। आप कहोगे सर एक घंटे में क्या रिवीजन, अब तो कल ही पढ़ा है तो एक घंटा लगेगा ही नहीं रिवीजन, मान लो आधे घंटे में कर लिया, कोई बात नहीं। अब तीसरे दिन जाओ आप, तीसरे दिन आपको दो टॉपिक पढ़ने हैं, तीन घंटे में आराम से पढ़ लोगे, बच गया एक घंटा। उस एक घंटे के अंदर फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन दोनों का रिवीजन कर लेना। इस तरह से आप फोटोसिंथेसिस को तीन चार दिन लगातार रिवीजन में लेना। तो फोटोसिंथेसिस को लगातार तीन चार रिवीजन में लोगे, इसका मतलब फोटोसिंथेसिस आपकी क्लियर हो जाएगा। फिर क्या करना, फोटोसिंथेसिस के पीछे छोड़ देना और रेस्पिरेशन को तीन चार दिन ले लेना, फिर रेस्पिरेशन का पीछे छोड़ देना, फिर इन मिनरल न्यूट्रिशन और प्लांट मूवमेंट को तीन चार दिन ले लेना। ऐसे ही कोई टॉपिक और लेते हैं, मान लो digestive system and above absorption, human digestive system आपने नोट्स बना रखे हैं, ईमानदारी से सोचो आप उस नोट्स को आप पढ़ोगे तो क्या तीन घंटे लगेंगे उस टॉपिक को याद करने में? कतई नहीं लग सकते। आपने अगर पहले वीडियो देखा है, ढंग से समझा है, तो तीन घंटे नहीं, आप आधे घंटे में डाइजेस्टिव सिस्टम को रिवीजन कर सकते हो, अच्छी तरह से याद कर सकते हो। तो तीन घंटे का समय है आपके पास में इस एक टॉपिक को अच्छी तरह से याद करने का, और बच गया समय तो पीछे का कोई टॉपिक रिवाइज कर लो। आपको क्या चलना है, आपको मान के चलना है कि आज का दिन मेरे पास है और आज के दिन के तीन घंटे मेरे को एक टॉपिक पर देना है। अब मान लो किसी दिन आपका टॉपिक को जल्दी निपट गया तो आपके पास टाइम बच गया, उस टाइम का सदुपयोग कर लो या थोड़ा उसको फ्री मान लो, ऐसा एंजॉय कर लो। किसी दिन आपका टॉपिक, लेकिन किसी दिन आपका टॉपिक तीन घंटे में नहीं निपटा तो आप आधे पौन घंटा घंटा भर और भी दोगे। मतलब एनी how आपको रात को सोने से पहले एक टॉपिक जो आपके दिमाग में है वो क्लियर करना ही है। मान लो किसी दिन आपके पास में थोड़ा कम टाइम है, इन टॉपिकों को मैंने नंबर एक, दो, तीन, चार, पाँच दिन के हिसाब से दिए हैं, पर आप क्या करना है, इनको लिख देना, कॉपी में लिख लेना इनको, इन टॉपिकों को लिखना, सौ टॉपिक को लिख लेना कॉपी के अंदर और इसके हिसाब से। अब मान लो आपको कोई टॉपिक सरल लगता है, जैसे मान लो कि आपको लग रहा है कि इसमें तो सर इकोलॉजी वाले में इनमें क्या मैं तीन घंटे पढ़ूं, इनमें तीन टॉपिकों में क्या तीन घंटे पढ़ूं, ये तो दस मिनट का ही काम है। तो इसका मतलब आपका टाइम बच गया। तो किसी दिन आपके कोई काम हो, किसी दिन आपको लगे कि मेरे को तीन घंटे नहीं मिल पाएंगे, उस दिन आप इनमें से किसी सरल टॉपिक को ले लीजिए, इनमें से किसी सरल टॉपिक को ले लिए, यही देख लीजिए। मान लो अब mean mode median standard deviation में तीन दिन तीन घंटे क्या करोगे बताओ, ये आधे घंटे का टॉपिक है, याद करने के बाद याद करोगे तो भी आधे घंटे का ही है। तो ऐसी परिस्थिति में जो टाइम बचे उसके अंदर कोई वीडियो बना लिया, या फिर अब जैसे इसके अंदर चौरासी पचासी छियासी तीन दिन दे रखे मैंने, तीन दिन के टॉपिक ही नहीं है ये, क्या पढ़ोगे आप, ठीक है। इस प्रकार से आपको ये प्लानिंग करनी है। अब ये चैनल आपके लिए क्या कर सकता है, चैनल आपके क्या फायदा कर सकता है, चैनल में किस प्रकार से चीजें अपन डालेंगे, ऐप अपना कब लॉन्च होगा, इन तमाम बातों के लिए मैं आज ही वीडियो बनाने वाला था, पर ये syllabus बदल गया तो इसके लिए पहले ज़रूरी हो गया। तो मैं इनका कल सुबह जस्ट वीडियो लेके आऊँगा। कल सुबह तक आप इंतजार करिए कि चैनल के माध्यम से अपन क्या-क्या तैयारी कर सकते हैं। देखा जाए तो अपन यूजी और आपके, अ, सीनियर सेकेंडरी लेवल का काफ़ी syllabus कवर कर चुके हैं। इस वीडियो में इतना ही। गुड नाइट, शुभ रात्रि, शब्बा खैर।